आपने पिछली वीडियो में प्लान नंबर 820 की बेसिक कंडीशंस के विषय में जानकारी ली है। अब इस वीडियो में देखते हैं कि LIC की जो 820 number table new money back policy है, इस पॉलिसी को कराने के बाद इस पॉलिसी की मैच्योरिटी तक क्या बेनिफिट होता है उसके विषय में हम जानकारी देने का प्रयास करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको यह जानकारी अच्छी लगेगी। दोस्तों, 820 नंबर टेबल में बीच-बीच में LIC कुछ भुगतान करती है। यह जो बीच में होने वाला भुगतान होता है इसको कहते हैं सर्वाइवल बेनिफिट। या सर्वाइवल बेनिफिट क्या और कितना मिलता है, आइए अब इसको देखते हैं। जैसे मान लीजिए 30 साल का कोई व्यक्ति है और उसने 10 लाख का बीमा कराया, तो 820 नंबर जो टेबल है New Money Back Policy, यह है 20 साल की। सपोज that 28 नवंबर 2015 को इन्होंने पॉलिसी कराई, तो अभी इस व्यक्ति की जो पॉलिसी है वो मैच्योर होगी 28/11/2035 को। अब प्रीमियम की बात करें तो दोस्तों, मैं पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि मैं यहाँ जो भी प्रीमियम दे रहा हूँ उसमें सर्विस टैक्स का कैलकुलेशन नहीं है। अगर कोई एक्स्ट्रा प्रीमियम लग रही है तो उसका कैलकुलेशन नहीं है। अगर कुछ राइडर अगर आप ले रहे हैं तो उसका भी कैलकुलेशन इसके अंदर नहीं है। यह सिर्फ और सिर्फ बेसिक प्रीमियम है, तो बेसिक प्रीमियम पर ही कैलकुलेशन मैंने इसमें भी किया हुआ है। तो इस व्यक्ति की जो 30 साल की एज का जो व्यक्ति है, इसकी जो बेसिक प्रीमियम आ रही है वो आ रही है चौबीस हजार पाँच सौ अठारह। अब है क्या, ये आज की डेट में पॉलिसी लेते हैं तो इनकी जो प्रीमियम जमा होगी वो 15 वर्षों में जमा होगी। तो 15 साल में यह कितना प्रीमियम जमा करेंगे, चौहत्तर हजार पाँच सौ अठारह रुपए बेसिक प्रीमियम इनकी जमा हो रही है, जमा होनी है 15 साल, तो 15 से हमने गुणा कर दिया, जो टोटल अमाउंट आएगा वो आएगा ग्यारह लाख सत्रह हजार सात सौ सत्तर रुपए। मेरा यह जो कस्टमर है जिनकी अवस्था 30 साल की है, ये जमा करेंगे 15 सालों में ग्यारह लाख सत्रह हजार सात सौ सत्तर रुपए बेसिक प्रीमियम के रूप में। यानी 20 साल की पॉलिसी में 30 साल की एज का अगर कोई व्यक्ति बीमा कराता है तो बेसिक प्रीमियम के रूप में 15 सालों में टोटल ग्यारह लाख सत्रह हजार सात सौ सत्तर रुपए जमा करेगा। अब है क्या, पॉलिसी चूंकि 20 साल की है तो 15 से 20 साल के बीच में उनको कोई प्रीमियम जमा नहीं करनी है। इसके बाद क्या होता है कि इन इस पॉलिसी में 820 number table new money back policy में मनी बैक होता है पांचवें साल, फिर दसवें साल, फिर पंद्रहवें साल। क्या और कितना होता है इसको देखते हैं। तो जैसे पांच साल की पॉलिसी अगर कस्टमर कराता है, यदि आप सॉरी आपने 20 साल की पॉलिसी कराई, 15 साल आपने प्रीमियम जमा की, तो जैसे ही प्रीमियम आप जमा करते करते आप पांच साल प्रीमियम जमा कर दिए, तो पांच साल प्रीमियम जमा करने के बाद आपको जो रिटर्न होगा वो होगा 20 percent, twenty percent of basic sum assured, यानी बीमा धन का 20 परसेंट। अब चूंकि बीमा जो हमारे कस्टमर हैं ये 10 लाख का करा रहे हैं, तो पांच साल जब पूरा होगा तो इनको मिलेगा 2 लाख रुपए। ठीक है, ठीक इसी तरह से जब 10 साल हो जाएगा इनकी पॉलिसी को चलाते चलाते, तो दसवें साल दोबारा बीमा धन का 20 परसेंट इनको रिटर्न होगा सर्वाइवल बेनिफिट के रूप में, यानी दो लाख की दो लाख रुपए दसवें साल मिलेंगे। इसके बाद जैसे ही इनकी पॉलिसी 15 साल कंप्लीट करेगी तो 20 percent of basic, 20 percent of basic sum assured, यानी 2 लाख रुपए, 10 लाख की पॉलिसी में 2 लाख रुपए पंद्रहवें साल रिटर्न होगा। आइए अब देखा जाए मैच्योरिटी बेनिफिट क्या है, तो 2 लाख रुपए मिला पांचवें साल, 2 लाख रुपए दसवें साल, 2 लाख रुपए पंद्रहवें साल। अब क्या है, प्रीमियम ये जमा इनको नहीं करनी है। अब पॉलिसी हो गई, अब पॉलिसी 20 साल की मैच्योर हो गई, तो मैच्योरिटी पर क्या बेनिफिट होगा इसको कैलकुलेशन देखा जाए तो LIC क्या कहती है, LIC कहती है at maturity 40 percent of basic sum assured. अब देखिए 20 परसेंट पांचवें साल मिल गया, 20 परसेंट दसवें साल मिल गया, 20 परसेंट पंद्रहवें साल मिल गया। अब देखिए अगर आप देखे होंगे ध्यान से, आप 815 नंबर या 814 नंबर की मेरी वीडियो को अगर आपने देखा होगा, न्यू इंडोमेंट प्लान या न्यू जीवन आनंद, तो उसमें मैंने आपको बताया है कि मैच्योरिटी पर LIC क्या देती है कि basic sum assured plus simple reversionary bonus plus final additional bonus. लेकिन इस पॉलिसी में क्या है, table number 820 new money back policy में बीसवां साल जब मैच्योर, बीसवें साल पर जब यह पॉलिसी मैच्योर हो रही है तो 40 percent of basic sum assured, 20 percent पांचवें साल मिल गया, 20 परसेंट दसवें साल मिल गया, 20 परसेंट पंद्रहवें साल मिल गया, अब बचा 40 परसेंट, तो 40 परसेंट सम एश्योर्ड का जो पेमेंट होगा वो होगा मैच्योरिटी पर, यानी बीसवें साल। इसके साथ दिया जाएगा सिंपल रिवर्सनरी बोनस। और अब चूंकि बोनस की बात करें तो बोनस देखिए, इस पॉलिसी में जो बोनस है वो बोनस को अगर आप जानकारी लेना चाहते हैं तो LIC की वेबसाइट www.licindia.in पर जाके ले सकते हैं। LIC के रेडी रेकनर और जो LIC की डायरिया होती है उस पर LIC के जो बोनस रेट होते हैं वो दिए जाते हैं। और यह बोनस हर साल LIC डिक्लेयर करती है, जो कि पॉलिसी के अंदर ऐड होता रहता है और मैच्योरिटी पर या अगर कस्टमर की डेथ होती है तो उस कंडीशन में यह जो बोनस है वह कस्टमर को दिया जाता है। तो इस पॉलिसी में 20 साल का जो टोटल बोनस होगा वह जोड़कर 40% ऑफ बेसिक सम इंश्योर्ड के साथ ऐड करके दिया जाएगा। और साथ में फाइनल एडिशनल बोनस, जो बोनस होता है वह प्रतिवर्ष LIC देती है और पॉलिसी में ऐड होता है। और मैच्योरिटी पर पूरे ईयर का, यानी 20 साल की पॉलिसी है तो 20 साल का पूरा बोनस जोड़कर कस्टमर को मैच्योरिटी के समय दिया जाएगा। और फाइनल एडिशनल जो बोनस है वो मिलता है पॉलिसी की मैच्योरिटी पर, वो भी एक बार फाइनल एडिशनल बोनस दिया जाता है। अब दोस्तों देखते हैं कि कैलकुलेशन के आधार पर कितना पैसा मिलेगा। तो 6 लाख रुपए कस्टमर को पांचवें साल, दसवें साल और पंद्रहवें साल में LIC दे चुकी होगी। अब बीमा धन का 4 लाख रुपए बचा हुआ है, तो यह जो 4 लाख रुपए है यह मैच्योरिटी पर दिया जाएगा। इस पॉलिसी में 820 नंबर टेबल में करंट जो बोनस रेट है वो है उनतालीस रुपया प्रति हजार, यानी एक हजार का अगर बीमा होता है तो उनतालीस रुपया बोनस के तौर पर एक वर्ष में दिया जाएगा। तो अगर इसी उनतालीस हम एज्यूम ये कर रहे हैं कि यह जो उनतालीस रुपए है यह उनतालीस रुपए ही आगे के 20 सालों तक अगर बोनस रेट रहता है तो कितना मिलेगा। हालांकि ऐसा होता नहीं है, उनतालीस रुपए है तो आगे के ईयर में अगर पिछली पॉलिसियों में देखा जाए तो लगभग पिछली पॉलिसियों में जो बोनस रेट है वो बढ़े हैं। तो अनुमान तो यही लगाया जाता है कि यह जो पॉलिसियां लॉन्च हुई हैं इनमें भी आगे के समय में जो बोनस दर है वो बोनस दर निश्चित रूप से बढ़ेगा। फिलहाल हम जो कैलकुलेशन आज की डेट में करना है तो हम जो आज का बोनस दर है उसी के हिसाब से हम कैलकुलेशन करते हैं। तो चूंकि एक हजार रुपए का जो बोनस रेट है वो है उनतालीस रुपया, तो अब चूंकि कस्टमर ने बीमा तो दस लाख का कराया है तो हमने एक हजार से गुणा कर दिया। तो जब एक हजार से हम जो आज की बोनस दर है उनतालीस रुपए में जब गुणा करते हैं तो वह जो बोनस निकलता है वह एक साल का निकलता है, लेकिन कस्टमर ने पॉलिसी तो बीस साल चलाई है ना, तो हमने बीस साल की का बोनस निकालने के लिए बीस का गुणा कर दिया, यानी सात लाख अस्सी हजार रुपए यह टोटल बोनस पेमेंट होगा, plus final additional bonus FAB last में एक बार LIC पेमेंट करती है। अब यदि एफएबी की बात करें तो दो सौ रुपए अगर कम से कम पकड़ा जाए दो सौ रुपए भी अगर पकड़ा जाता है कि दो सौ रुपए प्रति हजार अगर एफ होती है तो भी दो लाख रुपए इसमें और जुड़ जाएगा। यदि उससे भी कम की बात कर लिया जाए तो कम से कम डेढ़ डेढ़ सौ रुपए प्रति हजार तो पक्का है इसमें बोनस मिलना है। तो यदि डेढ़ सौ भी अगर जोड़, डेढ़ सौ रुपए प्रति हजार भी एफ अगर जोड़ लिया जाए तो मैच्योरिटी पर डेढ़ लाख रुपए और बढ़ जाएंगे। फिलहाल चलिए हम इस एफ की बात नहीं करते हैं। तो भी टोटल जो मैच्योरिटी होती है वो ग्यारह लाख अस्सी हजार रुपए, साथ में फाइनल एडिशनल बोनस जो भी होगा वो जोड़ के दिया जाएगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मैच्योरिटी और सर्वाइवल बेनिफिट के विषय में मैंने जो जानकारी दी है वो आपके लिए उपयोगी होगी। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो लगता है कि यह आपके लिए फायदेमंद है या जानकारी आपके लिए अच्छी है तो निश्चित रूप से आप भी यह चाहेंगे कि आपके दोस्तों को यह जानकारी हो, तो देरी न करें, अभी इस वीडियो को शेयर करें, अपने सोशल साइट्स पर शेयर करें, अपने दोस्तों को मेल करें, उन्हें भी यह जानकारी दें ताकि उन्हें सही जानकारी हो और अगर वह इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो सही जानकारी लेकर इन्वेस्ट करें। दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, शुक्रिया। आपने हमारी वीडियो देखी, पेशेंस के साथ देखी, अपने कीमती समय को हमारे इस वीडियो के लिए निकाला। थैंक यू दोस्तों। आ, हमारी चैनल्स को सब्सक्राइब करें और अगर आप विशेष जानकारी अगर चाहते हैं तो हमारी जो वेबसाइट है W W W dot Ritesh L I C dot WordPress dot com पर जाकर एल I C की एल I C से संबंधित काफ़ी कुछ जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं वहाँ पर। यदि फिर भी अगर आपके सामने कोई क्वेश्चन है तो आप हमें हमारी mail ID L I L I C mini office चौपन at the rate of Gmail dot com पर आप हमें मेल कर सकते हैं। आप अपनी जो भी रिक्वायरमेंट है या जो जानना चाहते हैं आप उसको आप लिख कर हमें दे दें। हम निश्चित रूप से जल्द ही आपको फीडबैक देंगे, आपको उस जो आपकी जानकारी जो आप चाहते हैं उसको देने का हम प्रयास करेंगे। लोगों ने वीडियो पसंद किया है, जिन भी लोगों ने कमेंट्स किया हुआ है मोबाइल्स के ज़रिए या मेल के ज़रिए हमें फीडबैक देते हैं, जानकारी लेते हैं, निश्चित रूप से मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। इसकी सबसे बड़ी वजह है कि इन चीज़ों को करके आप मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि इन चीज़ों को, जो चीज़ें, जो पॉलिसियों के विषय में जानकारी है, इसको और आगे मैं बढ़ाता हूं। कहीं ना कहीं यह मुझे मोटिवेट करने का एक अच्छा आपका एक रास्ता है। आपकी इन चीज़ों से मैं मोटिवेट होता हूं। अगेन दोस्तों, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।